Hello students, welcome और welcome back to my channel. This is Natasha Singh and today we are going to start number system. आज हम लोग Number system के बारे में पढ़ेंगे। पर्टिकुलरली आज हम लोग इंट्रोडक्शन पार्ट देखेंगे, एक्सरसाइज को हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप लोग नाम से समझिए Number system, तो पर्टिकुलरली हमको इस चैप्टर में नंबर्स के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे नेचुरल नंबर से। नेचुरल नंबर क्या होते हैं? नेचुरल नंबर वो नंबर होते हैं जो वन से स्टार्ट होते हैं टू इन्फिनिटी। मतलब इन्फिनिटी क्या होता है? किसी चीज़ का एंड ना हो, अनंत जिसको बोलते हैं वो उसका मतलब होता है इन्फिनिटी। तो ये नंबर वन से स्टार्ट होते हैं टिल इन्फिनिटी तक। नेक्स्ट आता है हमारा होल नंबर। होल नंबर क्या होते हैं? जैसे कि हमने नेचुरल में देखा वन टू इन्फिनिटी, वैसे ही इसमें एक चीज़ और ऐड हो जाती है, दैट इज़ ज़ीरो। तो ये क्या होते हैं? Zero to infinity. Whole numbers हमारे ज़ीरो टू इन्फिनिटी होते हैं, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि zero plus all natural number equals to whole numbers. ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं integers. integers क्या होते हैं? Natural number plus zero plus their inverse, inverse यानी कि उल्टा, और देयर नेगेटिव्स। ठीक है, नेचुरल नंबर हमको पता ही है क्या होता है, ज़ीरो भी पता है। अब देखिए इनवर्स क्या होता है। इनवर्स का मतलब होता है उल्टा, ठीक है, या फिर नेगेटिव भी बोल सकते हैं। जैसे कि one, one is the natural number और उसका इनवर्स या उसका नेगेटिव क्या होगा, माइनस वन। ऐसे ही टू, टू का इनवर्स माइनस टू। तो ये सब मिला के क्या बनाते हैं, हमारा integers बनाते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा रेशनल नंबर क्या होते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बेसिकली दो इंपॉर्टेंट हैं, रेशनल और इरेशनल। रेशनल जानेंगे क्या होता है, numbers which can be written in the form of P by Q, वो नंबर्स जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। पी बाई क्यू यानी कि होता है हमारा सिंपल फ्रैक्शन, जिनको हम फ्रैक्शन की फॉर्म में डिनोट कर सकते हैं या रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वो नंबर हमारे होते हैं रेशनल नंबर। जो पी बाई क्यू है, इसमें ये जो क्यू है, Q should not equal to zero, मतलब क्यू कुछ भी हो सकता है एक्सेप्ट ज़ीरो, वन टू थ्री एटसेट्रा कुछ भी हो सकता है, लेकिन ज़ीरो नहीं होना चाहिए। और जो पी और क्यू होते हैं दोनों ही हमारे integers होने चाहिए। ठीक है, ये हमारे होते हैं रेशनल नंबर। नेक्स्ट हमारा है irrational नंबर। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, रेशनल भी और इरेशनल भी। नेक्स्ट देखेंगे इरेशनल क्या होता है। तो बिल्कुल रेशनल जैसा ही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। जो नंबर्स जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं, रेशनल क्या थे जिनको लिखते थे, इरेशनल क्या है जिनको नहीं लिख सकते हैं पी बाई क्यू की फॉर्म में, वो सारे ही नंबर्स हमारे क्या होते हैं, irrational numbers कहलाते हैं। काफ़ी सारे हो सकते हैं irrational numbers, है ना।
डेफिनेशन देख लीजिए इसकी, numbers can not be written in the form of P by Q, जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं, यानी कि फ्रैक्शन की फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं। पी बाई क्यू क्या है? फ्रैक्शन है। पी इसमें न्यूमरेटर होता है, डी इसमें डिनोमिनेटर होता है, सॉरी क्यू इसमें डिनोमिनेटर होता है। तो जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं वो हमारे इरेशनल। इसके एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, जैसे कि root two, root three, root five, root seven, root eleven, pi etcetera, है ना। जितने भी ये नंबर हैं ये सारे ही नंबर क्या होने चाहिए, आपके प्राइम नंबर होने चाहिए, ठीक है। और इसमें एक और चीज़, एक और पॉइंट जो है, जो ध्यान रखने वाला है वो ये है कि कोई भी परफेक्ट स्क्वायर है वो कभी भी आपका इरेशनल नहीं हो सकता। जैसे कि एग्जाम्पल से समझते हैं हम इसको, जैसे हमने ले लिया four, four is the perfect square, तो रूट फोर इक्वल टू टू होगा, है ना, परफेक्ट स्क्वायर है क्योंकि वो, तो टू को हम क्या लिख सकते हैं, two by one, that is P by Q की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो वो क्या हो गया हमारा, आपका रेशनल हो गया, इरेशनल नहीं। तो जो हमारे परफेक्ट स्क्वायर होते हैं वो कभी भी इरेशनल नहीं होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब हमारा आता है रियल नंबर्स। रियल नंबर्स क्या होते हैं? अभी हम लोगों ने दो टॉपिक पढ़े, रेशनल नंबर्स के बारे में पढ़ा और इरेशनल नंबर्स के बारे में पढ़ा। तो रियल नंबर्स क्या होते हैं? Rational number plus irrational number हमारे क्या कहलाते हैं, रियल नंबर्स। रेशनल यानी कि वो नंबर्स जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, इरेशनल मतलब जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं। और ये दोनों ही कंबाइन होके क्या कहलाते हैं, हमारे रियल नंबर्स कहलाते हैं। अगर हम रियल नंबर्स को थोड़ा इजी वे में पढ़ें तो हम ये भी बोल सकते हैं कि रियल नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनको हम डे टू डे कैलकुलेशन या डे टू डे mathematics में यूज़ करते हैं, वो भी हमारे क्या कहलाते हैं, रियल नंबर्स कहलाते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है प्राइम नंबर्स। जब हम लोगों ने इरेशनल नंबर्स के बारे में पढ़ा था तो उसमें आया था प्राइम नंबर कि क्या होता है, तो हम उसी के बारे में जानेंगे कि प्राइम नंबर्स क्या होता है। तो प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके फैक्टर या तो वन हो या नंबर इटसेल्फ, वो होते हैं हमारे प्राइम नंबर। जैसे कि टू, थ्री, फाइव, ये सभी क्या है हमारे प्राइम नंबर। जो टू है, टू या तो खुद की टेबल में आता है या वन की टेबल में आता है। ऐसे ही हमारा थ्री, थ्री या तो खुद की टेबल में आता है या वन की टेबल में आता है। अगर हम फोर देखें तो फोर क्या है, हमारा प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि फोर वन की टेबल में भी आता है, फोर की टेबल में भी आता है और टू की टेबल में भी आता है।
और जो हमारी प्राइम की डेफिनेशन है वो कहती है कि या तो जो नंबर है उसके सिर्फ दो ही फैक्टर्स होने चाहिए, या तो वन या फिर नंबर इटसेल्फ। इसलिए फोर प्राइम नंबर नहीं होगा, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फाइव हो सकता है, सेवन हो सकता है, इलेवन हो सकता है, ठीक है, ये सभी प्राइम। और एक और चीज़ कि जो प्राइम नंबर होते हैं they are greater than one, one से बड़े होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर क्या होते हैं? तो जैसे हमने प्राइम समझा वैसे ही उसी में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर दें तो हम ये बोल सकते हैं वो नंबर्स जिनके वन और नंबर इटसेल्फ इसके अलावा भी कोई फैक्टर हो, वो नंबर हमारे क्या कहलाते हैं, कंपोजिट नंबर। जैसे कि सिक्स, एट, फोर्टीन, ये सभी क्या हो गए हमारे कंपोजिट नंबर, क्योंकि सिक्स क्या है, वन की टेबल में आता है, टू की टेबल में भी आता है, थ्री की टेबल में भी आता है और सिक्स की टेबल में तो खैर आता ही आता है, है ना। तो ये क्या हो गया, कंपोजिट नंबर। मतलब वन और जो नंबर है इटसेल्फ उसके अलावा भी किसी कोई और भी उसका फैक्टर होना चाहिए, वो ही हमारे होते हैं कंपोजिट नंबर। ऐसी जैसे कि एट है, एट क्या है, वन की टेबल में आता है, टू की टेबल में आता है, फोर की टेबल में आता है और एट की टेबल में भी आता है, तो एट भी क्या हो गया, कंपोजिट, ठीक है। आई होप आप लोगों को आज का लेक्चर समझ आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा। अगर कोई डाउट है तो भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। And if you like the video please hit the like button, subscribe to my channel and don't forget to share with your friends.